Amazon EMI on your debit card. दोस्तों, पहले जब भी आप किसी भी प्रोडक्ट को ईएमआई पे यानी कि इंस्टॉलमेंट पे खरीदना चाहते थे तो वहां पे आपको पेमेंट करने के लिए क्रेडिट कार्ड की जरूरत होती थी। लेकिन अब कुछ दिनों पहले ही Amazon ने Amazon EMI on your debit card service को लॉन्च किया है, जिसके तहत कि आप Amazon से एक लाख रुपए तक का कोई भी प्रोडक्ट ईएमआई पे यानी कि इंस्टॉलमेंट पे अपने ATM card को यूज करके खरीद सकते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग यही जानेंगे कि ये Amazon EMI on your debit card service क्या है, इसके तहत हम लोग किसी भी प्रोडक्ट को Amazon से ईएमआई पे अपने ATM कार्ड को यूज करके कैसे खरीद सकते हैं, प्रोडक्ट खरीदने के लिए यहाँ पे किन किन documents की जरूरत हो सकती है और किन किन टर्म्स एंड कंडीशंस को फॉलो करना पड़ सकता है। यहाँ पे जो पेमेंट होगा वो कैसे होगा, क्या हमारे बैंक अकाउंट से एक बार में सारे पैसे कट जाएंगे या फिर instalment by instalment monthly EMI तक कटेगा क्रेडिट कार्ड की तरह, यानी कि यहाँ पे पेमेंट कैसे कंप्लीट होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, बहुत सारे लोगों का कहना है कि उनका कार्ड यहाँ पे EMI on debit card service के लिए एलिजिबल नहीं बता रहा है। कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि इस सर्विस को यूज करके अगर आप कोई प्रोडक्ट खरीद लेते हो तो प्रोडक्ट खरीदने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे एक्स्ट्रा चार्ज पे करने होते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग ये भी जानेंगे कि आप अपने कार्ड की एलिजिबिलिटी को कैसे चेक कर सकते हैं, अगर आपका कार्ड एलिजिबल नहीं है तो आप उसे एलिजिबल कैसे बना सकते हैं, और यहाँ पे प्रोडक्ट खरीदने के बाद कौन-कौन से एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने होते हैं। यानी कि Amazon EMI on debit card service के बारे में लगभग सारी बातें हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। तो आइए जानते हैं। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि ये EMI on your debit card service क्या है। दोस्तों, इस सर्विस के तहत Amazon वाले कहते हैं कि आप Amazon से कोई भी एक लाख रुपए तक का प्रोडक्ट अपने डेबिट कार्ड यानी कि ATM कार्ड को यूज करके ईएमआई पे या फिर नो कॉस्ट ईएमआई पे, अगर उस प्रोडक्ट पे नो कॉस्ट ईएमआई का ऑफर चल रहा है तो आप उस प्रोडक्ट को नो कॉस्ट ईएमआई पे खरीद सकते हैं। आपके ATM कार्ड यानी कि आपका ATM कार्ड जिस बैंक अकाउंट से कनेक्टेड है उस बैंक अकाउंट में पैसे हो या फिर नहीं हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। पैसे नहीं होते हैं तब कैसे ऑर्डर होता है ये आपको वीडियो में आगे पता चल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों ईएमआई पे प्रोडक्ट खरीदने के लिए आपको किसी भी डॉक्यूमेंट की भी जरूरत नहीं होती है, लेकिन यहाँ पे आपको कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस फॉलो करने होते हैं। तो वो कंडीशंस क्या हैं? यहाँ पे जो सबसे पहला कंडीशन है वो ये है कि आपके पास जो ATM कार्ड है जिसे यूज करके आप Amazon से कोई भी प्रोडक्ट ईएमआई पे खरीदना चाहते हो वो सिर्फ छह बैंक का होना चाहिए। तो वो छह वो बैंक कौन कौन सा है? वो बैंक है दोस्तों HDFC, ICICI, Federal Bank, Axis Bank, SBI और कोटक महिंद्रा बैंक। इन छह बैंक में से अगर किसी एक बैंक का भी आपके पास अगर डेबिट कार्ड है तभी आप Amazon से किसी भी प्रोडक्ट को ईएमआई पे खरीद पाओगे। वहीं दूसरा कंडीशन ये है दोस्तों कि यहाँ पे अगर आपके पास HDFC, Federal Bank, ICICI bank या फिर एक्सिस बैंक, इन चारों बैंक में से किसी बैंक का कार्ड है तब आप जिस प्रोडक्ट को ईएमआई पे खरीदना चाहते हो उस प्रोडक्ट का प्राइस मिनिमम 5000 होना चाहिए। यानी कि जिस प्रोडक्ट को आप खरीदना चाहते हो उसका प्राइस पाँच हजार रुपए से लेकर के एक लाख रुपए तक के बीच में होना चाहिए, तभी आप उस प्रोडक्ट को खरीद सकते हो। वहीं अगर आपके पास एसबीआई या फिर कोटक महिंद्रा बैंक का कार्ड है तब आप जिस प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हो उस प्रोडक्ट का प्राइस मिनिमम 8000 का होना चाहिए, यानी कि आठ हजार रुपए से लेकर के एक लाख रुपए तक के बीच में उसका प्राइस होना चाहिए, तभी आप उस प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप इन छह वो कंडीशंस को फॉलो कर रहे हैं तो क्या आप Amazon से किसी भी प्रोडक्ट को ईएमआई पे खरीद सकते हैं? नहीं दोस्तों, यहाँ पे इन छह बैंक के सभी कार्ड पे आपको प्रोडक्ट ईएमआई पे नहीं दिया जाता है। कुछ ही कार्ड होते हैं जो कि ईएमआई के लिए एलिजिबल होते हैं, तो वो एलिजिबल कार्ड में आपका कार्ड है या फिर नहीं है ये आपको चेक करना होता है, यानी कि आपको अपने कार्ड की एलिजिबिलिटी चेक करना होता है। तो आप चेक कैसे करोगे? एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए दोस्तों यहाँ पे मेनली दो तरीके होते हैं। पहला तरीका होता है कि आपके कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस मोबाइल नंबर से आपको मैसेज करना होता है। जैसे कि अगर आपके पास एचडीएफसी का ATM card है तब आपके एचडीएफसी के कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस मोबाइल नंबर से आपको कैपिटल में एम एच डी एफ सी लिख करके five six seven six seven one two पे मैसेज करना होता है। वहीं अगर आपके पास कोटक महिंद्रा बैंक का ATM card है तब उस ATM कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस मोबाइल नंबर से आपको कैपिटल में DCEMI लिख करके एक स्पेस देना है और आपके ATM कार्ड का जो लास्ट फोर डिजिट है वो फोर डिजिट टाइप करना है और उसे दोस्तों आपको five six seven six seven double eight पे मैसेज करना होता है। यही सेम प्रोसेस दोस्तों एक्सिस बैंक के डेबिट कार्ड में भी होता है। उसमें भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से आपको कैपिटल में DCEMI लिखना है, फिर एक स्पेस देना है और आपके कार्ड का जो लास्ट फोर डिजिट नंबर है उस नंबर को वहां टाइप करना है और उसे आपको five six seven six seven one two पे भेज देना है। लेकिन अगर आपके पास SBI का कार्ड है तो वहां पे नॉर्मली आपको कैपिटल में DCEMI लिखना है और DCEMI लिखने के बाद उसे आपको five six seven six seven six पे मैसेज कर देना है। तो जैसे ही आप मैसेज करते हैं तो मैसेज करने के कुछ समय बाद ही उधर से आपको एक ऑटो जनरेटेड मैसेज का रिप्लाई आता है, जिसमें कि बताया हुआ रहता है कि आपका डेबिट कार्ड यानी कि आपका ATM कार्ड ईएमआई के लिए एलिजिबल है या फिर नहीं है। अगर एलिजिबल है तो आप कितने अमाउंट तक का प्रोडक्ट ईएमआई पे खरीद सकते हो, ये भी आपको उसी मैसेज में बताया हुआ रहता है। तो ये है दोस्तों पहला तरीका एलिजिबिलिटी चेक करने का।
इसमें दोस्तों बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम हो रहा है। तो प्रॉब्लम क्यों हो रहा है? प्रॉब्लम इसलिए हो रहा है दोस्तों कि अभी क्या होता है कि सभी लोग अनलिमिटेड का रिचार्ज करवाते हैं, उनके सिम में मेन बैलेंस नहीं होता है, जिसके कारण कि कुछ लोगों के मैसेज जाते ही नहीं हैं। और कुछ लोगों के साथ क्या होता है कि उधर से रिप्लाई में मैसेज नहीं आ रहा है नेटवर्क प्रॉब्लम के कारण। तो ये दोनों प्रॉब्लम आते हैं दोस्तों लोगों के साथ, और लोगों को लगता है कि वीडियो में गलत चीजें बताई हुई है। तो वैसे लोग जिनके साथ ये दोनों प्रॉब्लम में से कोई एक प्रॉब्लम भी आ रहा है तो वो कैसे चेक करेंगे? तो उनके लिए है दूसरा तरीका। तो दूसरे तरीके में कैसे चेक होगा? दूसरे तरीके में आपको क्या करना होता है कि आपका जो डेबिट कार्ड है जिसका एलिजिबिलिटी आप चेक करना चाहते हो, उसे आपको अपने Amazon अकाउंट में पहले ही ऐड कर लेना होता है पेमेंट मेथड में। तो जब डेबिट कार्ड ऐड हो जाए तो ऐड होने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि Amazon का जो सर्च बार होता है वहां पे आपको सर्च करना है debit card emi. तब सबसे पहले एक लिंक खुल करके आएगा debit card emi का, आपको उस पर क्लिक करना है। तब आपको E M I on your debit card वाले पेज पे ले जाया जाएगा। अगर इस तरह से आप नहीं जा पा रहे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस पेज का डायरेक्ट लिंक भी दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट उस पेज पे जा सकते हैं। तो वहां पे जाने के बाद दोस्तों पहले यानी कि कार्ड सेव करने से पहले अगर आप वहां पे जाते हैं तो वहां पे आपको केवल E M I on your debit card के बारे में कुछ डिटेल बताएगा। लेकिन कार्ड ऐड करने के बाद अगर आप वहां जाइएगा, अगर आपका डेबिट कार्ड एलिजिबल होगा तब आपको वहां पे एक मैसेज मिलेगा, congratulation your debit card is eligible for debit card EMI। और वहां पे जिस बैंक का भी आपका कार्ड होगा उस बैंक का लोगो होगा। तो इस तरह से दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि आपका कौन सा डेबिट कार्ड ईएमआई के लिए एलिजिबल है। लेकिन यहां से आपको ये नहीं पता चलेगा कि आप कितने अमाउंट तक का प्रोडक्ट Amazon से ईएमआई पे खरीद सकते हो। उसके लिए दोस्तों आपको फिर से पहला तरीका ही अपनाना पड़ेगा। अगर आपका डेबिट कार्ड एलिजिबल होता है तो जिस बैंक का भी डेबिट कार्ड है उसके हिसाब से पहले तरीके में मैंने आपको जो नंबर बताया है और जो मैसेज करने बताया है उस तरह से आपको मैसेज करना है। तब उधर से जो रिप्लाई में मैसेज आएगा उस मैसेज में आपको एलिजिबल ईएमआई अमाउंट बता दिया जाएगा। तो वहां से आप जान सकते हो कि आप कितने अमाउंट तक का प्रोडक्ट अपने डेबिट कार्ड को यूज करके ईएमआई पे खरीद सकते हो। तो ये दोनों तरीका है दोस्तों एलिजिबिलिटी चेक करने का। तो अगर आपका कार्ड एलिजिबल है तो आप प्रोडक्ट खरीदोगे कैसे? प्रोडक्ट खरीदने में दोस्तों ज़्यादा कुछ नहीं है। जिस तरह से किसी भी नॉर्मल प्रोडक्ट को आप खरीदते हो उसी तरह से आपको इसे भी खरीदना है। नॉर्मली आपको प्रोडक्ट सेलेक्ट कर लेना है जिस प्रोडक्ट को भी आप खरीदना चाहते हो। उसके बाद आपको बाय नाउ या फिर ऐड टू कार्ट पे क्लिक करना है, फिर आपको प्रोसीड टू पे करना है और फिर कंटिन्यू करते हुए आपको पेमेंट गेटवे में आ जाना है। पेमेंट गेटवे में दोस्तों जिस तरह से सारे ऑप्शंस दिखाते थे पेमेंट के, उसी तरह से आपको अभी भी दिखाएंगे। लेकिन अगर आप डेबिट कार्ड को पहले से ऐड करके रखे होंगे तो वहां पे आपका सेव डेबिट कार्ड भी दिखाएगा, जिसमें कि आपको डायरेक्ट सीवीवी नंबर फिल करने का ऑप्शन होता है। लेकिन अगर आप सेव नहीं किए हैं तब क्या करना होगा?
अगर आप पहले से सेव नहीं किए हैं तो वहाँ पे जो डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन है या फिर जो ईएमआई का ऑप्शन है, दोनों में से किसी को भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद वहाँ पे कार्ड डिटेल फिल करने का ऑप्शन आएगा, तो उनमें आपको कार्ड डिटेल फिल करना है, फिर उस कार्ड को ऐड कर लेना है। कार्ड ऐड होते ही दोस्तों वहाँ पे जिस तरह से सेव्ड कार्ड आपको दिखा रहा है उसी तरह से जो कार्ड अभी आप ऐड किए हैं वो कार्ड भी दिखाने लगेगा। तो वहाँ पे देखिएगा दोस्तों कि जो कार्ड एलिजिबल नहीं होता है ईएमआई के लिए उसके नीचे आपको किसी भी तरह का कोई ऑप्शन नहीं दिखेगा, लेकिन जो कार्ड ईएमआई के लिए एलिजिबल होता है वो कार्ड जैसे ही सेव होगा तो उसके नीचे आपको एक पे इन फुल का ऑप्शन आ जाएगा, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक कीजिएगा तो वहां पे दोस्तों आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन दिखाने लगेंगे, जैसे कि वहां पे सबसे पहला ऑप्शन होगा पे इन फुल का, जो आपको पहले भी दिख रहा था, और उसके नीचे ईएमआई का मंथ बताया हुआ रहेगा, यानी कि आप अगर ईएमआई पे प्रोडक्ट खरीदते हो तो आपको कितने महीने का समय मिल सकता है वो भी वही बताया हुआ रहेगा, जिनमें कि आपको सबसे पहला होगा तीन महीने का ऑप्शन, छह महीने, नौ महीने, बारह महीने, अठारह महीने और चौबीस महीने। चौबीस महीने तक का ऑप्शन आपको मिल सकता है। उसके बाद दोस्तों वहीं पे आपको यह भी बताया हुआ रहेगा कि आप कितने महीने का ईएमआई लोगे तो आपको प्रत्येक मंथ कितना अमाउंट पे करना होगा। और उसके बाद अगर वहां पे नो कॉस्ट ईएमआई चल रहा होगा तो नो कॉस्ट ईएमआई दिखाएगा, नहीं तो वहां पे जितने मंथ का आप ईएमआई लोगे उतना मंथ में आपको कितने का इंटरेस्ट लगेगा वो भी वहीं पे बताया हुआ रहेगा। और जो अमाउंट आपको दिखाया जा रहा है दोस्तों वहां पे ईएमआई अमाउंट वो फाइनल अमाउंट है, इंटरेस्ट जोड़ने के बाद आपको पर मंथ कितना पे करना होगा वो अमाउंट वहां पे बताया हुआ रहता है। और उसके बाद इंटरेस्ट बताया हुआ रहता है कि कितना परसेंट इंटरेस्ट यहाँ पे लग रहा है, केवल इंटरेस्ट बताया हुआ रहता है कि इतना परसेंट इंटरेस्ट लगा हुआ है इस अमाउंट में। तो अब बात आती है कि जो लोग नो कॉस्ट ईएमआई पे खरीदना चाहते हैं वो क्या करेंगे, उनको कैसे पता चलेगा कि कौन सा प्रोडक्ट नो कॉस्ट ईएमआई पे है। दोस्तों यहीं पे जहां पे आपको इंटरेस्ट लिखा हुआ है, अगर कोई प्रोडक्ट का नो कॉस्ट ईएमआई चल रहा होगा, नो कॉस्ट ईएमआई का ऑफर चल रहा होगा, तो वहां पे इंटरेस्ट के जगह पे आपको रेड कलर से नो कॉस्ट ईएमआई लिखा हुआ आएगा। तो आपको पता चल जाएगा कि अगर हम इतने मंथ का ईएमआई लेते हैं तो हमें नो कॉस्ट ईएमआई पे प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप अपने हिसाब से जितने महीने का भी ईएमआई लेना चाहते हो उस ऑप्शन को आपको सेलेक्ट करना है। जैसे आप ऑप्शन सेलेक्ट करोगे तो उसके नीचे ये तीनों चीज़ें, ईएमआई अमाउंट, इंटरेस्ट और जितने महीने का आपको समय मिल रहा है, ये तीनों चीज़ें आपको डिटेल में वहीं पे दिखाने लगेगी, जिसे कि आपको ध्यान से देख लेना है और फिर आपको कंटिन्यू करना है। तो फिर से आपको पिछले पेज में ले जाया जाएगा, जहाँ पे पे इन फुल लिखा हुआ था वहाँ पे आपको अब जितने महीने का आप ईएमआई सेलेक्ट किए हो वो मंथ दिखाएगा। और उसके बाद दोस्तों वहाँ पे सीवीवी फिल करने का ऑप्शन होगा, सीवीवी फिल करके आप कंटिन्यू कीजिए, तब वहाँ पे आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। यहाँ पे दोस्तों जिस तरह से आप नॉर्मल ओटीपी फिल करते हो उस तरह से नहीं होगा, यहाँ पे आपको उसके बाद भी हो सकता है ईएमआई मंथ सेलेक्ट करने का ऑप्शन आए, ये सभी बैंक में नहीं आते हैं। तो ये दोस्तों नॉर्मल है, जो लोग भी Online shopping करते हैं वो आसानी से इसे क्रॉस कर जाएंगे। तो यहाँ पे आपको ओटीपी फिल करना होता है, फिर आप कंटिन्यू करोगे तो यहाँ पे दोस्तों आपका पेमेंट यहाँ पे हो जाएगा और आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा।
तो इस तरह से दोस्तों आप अपने डेबिट कार्ड को यूज करके किसी भी प्रोडक्ट को ईएमआई पे ऑर्डर कर सकते हो। लेकिन अब बात आती है कि यहाँ पे पैसे कब कटते हैं, आपके बैंक अकाउंट से अभी कितना पैसा कटा होगा जब आप ऑर्डर प्लेस कर रहे हो। दोस्तों जब भी आप ऑर्डर प्लेस करते हो उस टाइम आपके बैंक अकाउंट से एक रुपये भी नहीं कटता है, यानी कि जीरो रुपये कटता है। आपका बैंक अकाउंट में पैसा है या फिर नहीं है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। तो यहाँ पे आपके बैंक अकाउंट से एक रुपया भी नहीं कटेगा, तो पैसा कटेगा कब? यहाँ पे क्या होगा दोस्तों कि ऑर्डर प्लेस करने के कुछ दिन बाद हो सकता है आपका प्रोडक्ट आपको मिल जाए, आप उसे कुछ दिन तक यूज कर लें, उसके बाद आपके डेबिट कार्ड से, यानी कि आपका डेबिट कार्ड जिस बैंक अकाउंट से लिंक्ड है उस बैंक अकाउंट से आपके ऑर्डर का जो टोटल प्राइस है वो पैसा एक बार में टोटल अमाउंट डिडक्ट हो जाए। लेकिन डिडक्ट होने के बाद दोस्तों एक से दो दिन के अंदर वो टोटल पैसा वापस आपके अकाउंट में भी आ जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों ये डेबिट और क्रेडिट होने वाला अमाउंट जो है ये सभी बैंक के साथ नहीं होता है, ये कुछ बैंक के साथ ही और कुछ अकाउंट के साथ ही होता है। जिनके पास भी ये ऑफर होता है ईएमआई का, उनमें ऐसा नहीं होता है। तो अब बात आती है कि ईएमआई कैसे कटेगा, ईएमआई अमाउंट हम लोगों को कैसे पे करना होगा। दोस्तों यहाँ पे आप जो भी डेबिट कार्ड यूज किए हैं उसके बैंक अकाउंट से हर एक पाँच तारीख को आपका ईएमआई कट जाएगा। जैसे कि अगर आप महीने की तीन तारीख को ऑर्डर करते हैं तो उसके बाद दो दिन बाद आपका पाँच तारीख आने वाला है, तो पाँच तारीख को आपको पहला ईएमआई डिडक्ट हो जाएगा। वहीं अगर आप छः तारीख को ऑर्डर करते हैं तो नेक्स्ट मंथ का जो पाँच तारीख आएगा उस दिन आपका पहला ईएमआई डिडक्ट होगा। यानी कि आप जिस दिन भी ऑर्डर किए हैं उसके बाद जितने दिन बाद आपका पाँच तारीख आने वाला है उस डेट को आपके अकाउंट से आपका फर्स्ट ईएमआई डिडक्ट होगा। वहीं दोस्तों दूसरा ईएमआई आपके उसके बाद जो पाँच तारीख आएगा उस दिन दूसरा ईएमआई कटेगा, उसके बाद जो पाँच तारीख आएगा उस दिन आपका थर्ड ईएमआई कटेगा। और इसी तरह से आप जितने महीने का भी ईएमआई लिए हैं उतने महीने तक आपका ईएमआई अमाउंट आपके बैंक अकाउंट से डिडक्ट होते रहेगा। तो अब बात आती है कि यहाँ पे हम लोग अगर ऑर्डर प्लेस करते हैं तो कुछ लोगों का कहना था कि यहाँ पे बहुत सारे एक्स्ट्रा चार्जेस पे करना होता है। तो यहाँ पे कौन-कौन से चार्जेस पे करने होते हैं? यहाँ पे दोस्तों आपको मेनली दो चार्जेस पे करने होते हैं। सबसे पहला चार्ज होता है जीएसटी। अगर आप किसी भी प्रोडक्ट को ईएमआई पे खरीदते हो तो वहाँ पे आपको अठारह परसेंट का जीएसटी देना होता है। ये भी दोस्तों सभी बैंक में नहीं लगते हैं। वहीं दोस्तों दूसरा चार्ज जो होता है वो है प्रोसेसिंग फ़ी। प्रोसेसिंग फ़ी में दोस्तों यहाँ पे सिर्फ दो बैंक के साथ लगता है। यहाँ पे छह बैंक के डेबिट कार्ड पे आपको ईएमआई पर प्रोडक्ट मिलता है, लेकिन प्रोसेसिंग फ़ी सिर्फ दो बैंक में लगता है। यानी कि चार बैंक के डेबिट कार्ड को यूज करके अगर आप ईएमआई पे प्रोडक्ट खरीदते हो तो वहां पे आपको प्रोसेसिंग फ़ी भी नहीं लगेगा। तो वो कौन-कौन से बैंक है जिनमें आपको ये प्रोसेसिंग फ़ी लगता है?
दोस्तों, अगर आप HDFC के डेबिट कार्ड को यूज़ करके किसी भी प्रोडक्ट को ईएमआई पे खरीदते हो तो वहाँ पे आपको निन्यानवे रुपये का प्रोसेसिंग फ़ी लगेगा। वहीं अगर आप आईसीआईसीआई बैंक के डेबिट कार्ड को यूज़ करके किसी भी प्रोडक्ट को ईएमआई पे खरीदते हो तो वहाँ पे आपको एक सौ निन्यानवे रुपये का यानी कि दो सौ रुपये का प्रोसेसिंग फ़ी लगेगा। तो यहाँ पे मेनली यही दोनों चार्जेस कटते हैं। बाकी कुछ और चार्जेस होते हैं जिनका की लिस्ट आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन के टॉप कमेंट में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाकर के आप एक्स्ट्रा चार्ज के बारे में और भी डिटेल से जान सकते हो। तो अब बात आती है कि बहुत सारे लोगों का कहना है कि उनका डेबिट कार्ड यहाँ पे ईएमआई के लिए एलिजिबल नहीं बता रहा है, तो ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है दोस्तों कि यहाँ पे बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जब उन्हें इस डेबिट कार्ड के बारे में पता चलता है तो वो जल्द से इन छहों बैंक में से किसी भी बैंक में जाते हैं और वहाँ अपना अकाउंट खुलवाते हैं, उसका डेबिट कार्ड इशू करवाते हैं और उस डेबिट कार्ड से वो ईएमआई पे प्रोडक्ट खरीदने का प्रयास करते हैं, जिसके कारण कि यहाँ पे उनका डेबिट कार्ड एलिजिबल नहीं बताता है। वहीं दूसरा रीजन ये है दोस्तों कि जिनका सिबिल स्कोर खराब होता है या फिर जो अपने अकाउंट में बैलेंस नहीं रखते हैं या फिर ज़्यादा ट्रांजैक्शन नहीं करते हैं, उनका डेबिट कार्ड भी यहाँ पे एलिजिबल नहीं बताता है। तो एलिजिबल बताएगा कैसे? सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जिस डेबिट कार्ड को यूज़ करके आप किसी भी प्रोडक्ट को ईएमआई पे खरीदना चाहते हो, वो डेबिट कार्ड कम से कम तीन से चार महीने पुराना होना चाहिए, तभी यहाँ पे उस डेबिट कार्ड को एलिजिबल बताया जाएगा। और दूसरा रीजन है दोस्तों सिबिल स्कोर और एवरेज बैलेंस। तो आपको अपना सिबिल स्कोर अच्छा रखना है। तो बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगा कि ये सिबिल स्कोर क्या होता है। तो अगर आप सिबिल स्कोर के बारे में जानना चाहते हो तो उस पर एक डेडिकेटेड वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड किया हुआ है, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आपको ऊपर कार्ड पे भी दिखाया जा रहा होगा। तो दोनों में से कहीं से भी जाकर के आप उस वीडियो को देख लीजिए। उस वीडियो के देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि ये सिबिल स्कोर क्या होता है, सिबिल स्कोर आप फ्री में कैसे चेक कर सकते हैं और अगर आपका सिबिल स्कोर खराब है तो आप उसे इंप्रूव कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको अपना सिबिल स्कोर चेक करना है और अगर आपका सिबिल स्कोर खराब है तो उसे आपको इंप्रूव करना है। साथ में दोस्तों जिस ATM card को आप यूज करना चाहते हो उसमें आपको अच्छे खासे बैलेंस रखने हैं और बैलेंस केवल रखना नहीं है, कुछ कुछ दिनों पे उसमें आपको ट्रांजैक्शन भी करते रहना है, तब आपका वो डेबिट कार्ड एलिजिबल हो जाएगा। तो अब आप सोच रहे होंगे कि आप तो पहले से भी ATM card में ट्रांजैक्शन कर ही रहे थे। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है कि आपके पास तो बहुत सारे डेबिट कार्ड होंगे, फैमिली में और ज़्यादा डेबिट कार्ड होंगे, तो आपको क्या करना है कि आप क्या करते हो कि सभी डेबिट कार्ड को थोड़ा थोड़ा यूज़ करते हो, जिसके कारण कि कोई भी डेबिट कार्ड एलिजिबल नहीं होता है। तो आप क्या कर सकते हो कि आप सिर्फ एक डेबिट कार्ड को यूज़ करो जिसे आप एलिजिबल बनाना चाहते हो, तो ऑटोमेटिक उस डेबिट कार्ड में अच्छे खासे बैलेंस होंगे और ट्रांजैक्शन भी ज़्यादा होगा। तो ऐसा अगर तीन से चार महीने तक होता है तो आपका debit card debit card EMI के लिए एलिजिबल हो जाएगा।
और उसके बाद आप अपने ATM card को यूज करके Amazon से कोई भी एक लाख रुपए तक का प्रोडक्ट ईएमआई पे खरीद पाओगे। तो दोस्तों, अब आप जान गए होंगे कि ये Amazon EMI on your debit card service क्या है। इसके तहत कोई भी व्यक्ति किसी भी एक लाख रुपए तक का प्रोडक्ट ईएमआई पे कैसे खरीद सकता है, किन किन डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होती है, एलिजिबिलिटी कैसे चेक करते हैं और अगर एलिजिबल नहीं है तो आप एलिजिबल कैसे हो सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी जानने को मिला हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। और अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी खराब लगा हो या फिर आप इस वीडियो में कुछ भी सुधार लाना चाहते हैं तो आप इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम अपने आने वाले वीडियोस में सुधार ला सकें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।